नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
karanjohar के शो कॉफी विद करण के लेटेस्ट एपिसोड में आलिया भट्ट और करीना कपूर खान साथ नजर आ रहे हैं। दोनों ने शो पर अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़ी बातें शेयर की। एपिसोड में आलिया ने हस्बैंड और एक्टर रणबीर कपूर की फिल्म शमशेरा के फेलियर पर बात की। उन्होंने बताया कि फिल्म के फ्लॉप होने के बाद रणबीर का रिएक्शन क्या था। शो में एक्टर्स के बॉक्स ऑफिस प्रेशर को हैंडल करने के तरीके पर बात करते हुए करण ने कहा, रणबीर सुपर चिल्ड है। इसका जवाब देते हुए आलिया बोली, आदमियों का अलग ही तरीका होता है, वो पहले खुद इससे डील करते हैं, फिर दूसरों से इस बारे में बात करते हैं। पर रणबीर को जब कोई चीज़ परेशान करती है तो वो हमेशा मुझसे एडवाइस लेते हैं। करण ने पूछा, जब रणबीर की कोई फिल्म अच्छा परफॉर्म नहीं करती तो आप कैसे रिएक्ट करते हो? इस पर आलिया ने जवाब दिया, वो अपनी सक्सेस की तरह फेलियर को भी पूरी तरह एक्सेप्ट करते हैं। वो दोनों को एक साथ एक जैसा ही डील करते हैं और बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड रहते हैं। आलिया ने आगे कहा, मुझे याद है जब शमशेरा फ्लॉप हुई तब मैं रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के शूट पर जा रही थी। मैंने उनसे पूछा कि क्या वो ठीक है, तो उन्होंने कहा हाँ। इसके बाद उन्होंने अपना पूरा दिन रीडिंग करते हुए बिताया। जब मैं घर वापस लौटी तो वो मेरे साथ बैठे, बोले फिल्म नहीं चल पाई, मैं अगली बार और मेहनत करूंगा और अपना बेस्ट दूंगा। और बस बात यहीं खत्म हो गई।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।